नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पे। दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कन्या राशि 15 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल 2021 तक मिलेगी सबसे बड़ी कामयाबी। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि के जातकों के लिए 15 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल 2021 तक का समय कैसा रहेगा, यानी कि अप्रैल माह के तीसरे सप्ताह के बारे में कन्या राशि फल के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, दिन की शुरुआत करें तो चैत्र माह शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि से रहने वाली है और अंत चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि से रहने वाली है। और दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, इसमें चंद्रमा तीन भाव पे सक्रिय रहेंगे, यानी आपके नौवें भाव, दसवें भाव और एकादश भाव पे चंद्रमा वृषभ राशि में गोचर करते हुए मिथुन राशि और कर्क राशि में गोचर करेंगे। सूर्यदेव इस सप्ताह आपके मेष राशि पे गोचर करेंगे और पंचम भाव पे शनि रहेंगे और छठे भाव पे देवगुरु बृहस्पति रहेंगे और आपके नवम भाव भाग्य भाव पे यानी कि राहु रहेंगे और केतु तीसरे भाव वृश्चिक राशि पे गोचर करेंगे। और सूर्यदेव के साथ बुधादित्य राजयोग इस सप्ताह बनाएंगे आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह और शुक्रदेव भी मेष राशि पे, यानी त्रिग्रही योग बनेगा इस सप्ताह में। इन तमाम ग्रहों का सटीक विश्लेषण करके हम आपको बताएंगे कन्या राशि के जातकों आपका दाम्पत्य जीवन, प्रेम जीवन, आपका पारिवारिक जीवन, लव लाइफ, कैरियर, बिजनेस, व्यापार, सभी क्षेत्रों के बारे में, आपका हेल्थ, स्वास्थ्य और एजुकेशन, सभी क्षेत्रों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो कन्या राशि के जातकों, इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, इसलिए इसे अंत तक जरूर देखिएगा। कन्या राशि के जातकों, अगर हम बात करें यहाँ पर तो चंद्रमा आपके तीन भाव पे सक्रिय रहेंगे इस सप्ताह, यानी कि 15 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल तक का जो ये समय रहेगा 7 दिन का, कन्या राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही लाभदायक दिन कहलाएगा, बहुत ही लाभदायक सप्ताह कहलाएगा। एक तो देखिए, इस समय चैत्र नवरात्रि का समय चल रहा है तो इसका भी आपको बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा। माता भगवती की पूजा आराधना करके दिन की शुरुआत करें तो कन्या राशि के जातकों आपके लिए यह सप्ताह बहुत ही ज्यादा लाभदायक रहेगा। कैरियर, बिजनेस व्यापार की शुरुआत करें तो देखिए, कैरियर में और बिजनेस व्यापार में आपको बड़ी सफलताएं, बड़ी कामयाबी कन्या राशि के जातकों इस सप्ताह मिलने वाली है। खासकर अगर बात करें तो आपके लिए 15, 16 और 17 अप्रैल का जो समय रहेगा बहुत ही ज़्यादा लाभकारी रहेगा। कैरियर में आपको बड़ी खुशखबरी आपको प्रमोशन के रूप में मिलेगी, तो वहीं आपके बेहतर योग, जैसे कि कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं, इन योगों का आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। कन्या राशि जातकों, एक तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि बिजनेस व्यापार में आपको लाभ और फायदा भी मिलेगा और लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से भी अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, इस सप्ताह में आपके रुके हुए तमाम जो पैसे थे, यानी कहीं आपके पेंडिंग थे या कहीं फंस गया था पैसा, वो वापस मिलता हुआ नजर आएगा। साझेदारी में, बिजनेस व्यापार में आपको लाभ होगा कन्या राशि के जातकों। तो ये सप्ताह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी रहने वाला है कन्या राशि के जातकों। कैरियर की दृष्टि से देखें तो उच्च पद की प्राप्ति और प्रमोशन के योग बनेंगे, आपके स्टाफ के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। इस सप्ताह में आपको प्रमोशन के साथ साथ बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा और चंद्रमा जब आपके दसम भाव पे जाएंगे तो आपका बिजनेस व्यापार तेजी से चलेगा। नए बिजनेस व्यापार का स्टार्टअप कर सकते हैं, यानी कि धन को लेकर आपकी चिंताएं दूर होंगी कन्या राशि के जातकों इस सप्ताह में।
15 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल तक का जो समय रहेगा कन्या राशि के जातकों आपके लिए कोई इंपॉर्टेंट डील फाइनल हो सकती है, जो कि आपके लिए सबसे बड़ी कामयाबी साबित होगी। काफ़ी दिनों से यह डील रुकी हुई थी, किसी कारणवश या किसी प्रतिद्वंदी की वजह से रुक गई थी। अब वो डील आपकी फाइनल होती नजर आएगी, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही मजबूत दिखाई देगी कन्या राशि के जातकों। तो कन्या राशि के जातकों ये जो सप्ताह रहेगा आपके लिए शानदार रहने वाला है और किसी मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफर आ सकता है। विदेश से संबंधित कोई नौकरी को लेकर शुभ समाचार या कोई बिजनेस व्यापार के लिए शुभ समाचार मिल सकते हैं। जो विदेश में बैठे हैं, विदेश में कार्य कर रहे हैं कन्या राशि के जातक, उनके लिए भी यह सप्ताह शानदार रहेगा। नए बिजनेस व्यापार का स्टार्टअप करेंगे, बिजनेस व्यापार में पैसा इन्वेस्ट करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। साथ ही अगर इसमें कोई शेयर मार्केट वगैरह का काम करते हैं तो आपको मार्केटिंग के क्षेत्र से अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, साझेदारी में किया गया बिजनेस व्यापार आपके लिए चमत्कार से कम नहीं होगा, लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं। अगर बात करें आपके लिए, स्टूडेंट के लिए, विद्यार्थियों के लिए, तो ये जो सप्ताह रहेगा खासकर बहुत लाभदायक रहेगा। और ये जो समय रहेगा 19, 20 और 21 अप्रैल का जो समय रहेगा, किसी एग्जाम के रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे थे तो कन्या राशि के जातकों वो रिजल्ट आपके फेवर में आता हुआ दिखाई देगा और इसका सीधा सीधा आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के कहा जाए तो ये स्थितियां काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहने वाली है और इन स्थितियों को आपको लाभ भी मिलता हुआ नजर आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाने के प्रबल स्रोत तो बनेंगे। और यहाँ पर आपको अपने एग्जाम या किसी इंटरव्यू की तैयारी में जुटे हुए हैं तो इसमें भी सफलताएं जरूर मिलेगी। लेकिन कन्या राशि को पढ़ाई पे अगर मन नहीं लग रहा, अगर आपको पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद नहीं आ रहा, तो आपको माँ भगवती दुर्गा की शरण में जाना चाहिए और उन्हें पांच लौंग अर्पित कर दें, फिर देखें चमत्कार कैसे होता है। कन्या राशि के को अगर सेहत की बात करें तो सेहत संबंधी प्रॉब्लम दूर होगी, सेहत में भी सुधार देखने को मिलेगा। पहले से कहीं ज़्यादा फिट नजर आएंगे और पहले से कहीं ज़्यादा आपकी जो हेल्थ से संबंधित काम है बहुत ही ज़्यादा मजबूत दिखाई देगी। हेल्थ स्वास्थ्य आपका मजबूत रहेगा कन्या राशि के को इस सप्ताह। और आपका पारिवारिक जीवन की बात करें तो परिवार के सदस्यों के साथ घुलने मिलने का मौका मिलेगा। परिवार के सदस्यों के साथ खेल कूद करते हुए, एंजॉय करते हुए मस्त जीवन व्यतीत करेंगे ये सप्ताह। और जो अविवाहित है, सिंगल जातक, उनके विवाह के रिश्ते तय हो सकते हैं और इसी कारण से आपके मन में अपार खुशियां का संचार होगा। इसमें आपके घर में कुछ धर्म कर्म के कार्य होंगे, धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। और इसमें चैत्र नवरात्रि का समय भी है तो कन्या राशि के को आपको कन्याओं को भोजन जरूर खिलाना चाहिए, उन्हें कुछ दान दक्षिणा करना चाहिए, जिससे आपको उनका सीधा सीधा आशीर्वाद और माँ भगवती दुर्गा का आशीर्वाद आपको मिलेगा। अगर आपके कामों में रुकावटें आ रही है कन्या राशि के को किसी कारणवश, तो आपको माता भगवती को मिश्री और बतासा जरूर अर्पित करना चाहिए, फिर देखें कैसे आपको कामयाबी मिलती है। आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल से बीतेगा। दाम्पत्य जीवन में मिठास एक दूसरे से करीब है, एक दूसरे के साथ खड़े हुए हैं, हर मुश्किल घड़ी में एक दूसरे का साथ निभा रहे हैं और एक दूसरे के प्रति प्यार भरा हुआ है, कंधे से कंधे मिला के चल रहे हैं। संतान संबंधी समस्याएं दूर होंगी। और कन्या राशि के जातकों 15 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल तक के समय अवधि में आपको संतान का सुख प्राप्त होगा। संतान संबंधी शुभ सूचनाएं या गुड न्यूज आपके जीवन साथी से मिल सकती है। तो वहीं प्रेम जीवन में भी मजबूती देखने को मिलेगी। प्रेम जीवन में मिठास है, आपस में एक दूसरे के साथ रह रहे हैं, एक दूसरे के साथ निभा रहे हैं और शादी विवाह की चर्चाएं भी हो सकती है। अपने लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट या उपहार देने की कोशिश कर सकते हैं इस सप्ताह में। कन्या राशि के जातकों, कहीं घूमने फिरने का मन बना रहे हैं तो बिल्कुल ना घूमे फिरें आजकल, बिल्कुल भी कहीं नहीं, बल्कि अपने साथ ही रहें और घर पर ही रहें। तो पारिवारिक जीवन भी अच्छा है, आपका हेल्थ स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और यहाँ पर देखा जाए तो सामाजिक दृष्टि से आपका मान सम्मान बढ़ेगा इस सप्ताह में और आप लोगों की आर्थिक मदद कर सकते हैं कन्या राशि के जातकों इस सप्ताह। और कुछ ऐसे काम हैं जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग थे, रुके हुए थे, उन कामों को पूरा करते हुए नजर आएंगे कन्या राशि के जातकों। तो यह सप्ताह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहने वाला है। इस सप्ताह का सीधा सीधा आपको लाभ भी उठाना चाहिए, क्योंकि कई तरह के प्रबल योग बन रहे हैं, लाभ मिल रहे हैं और इन यानी प्रबल योगों का आपको फायदा भी उठाना है। कन्या राशि के जातकों उपाय की बात करें तो इस सप्ताह आपको माँ भगवती दुर्गा की आराधना करना है, पूजा पाठ में तन्मय ऐसे अपना जीवन व्यतीत करना है और ये जो सप्ताह रहेगा कन्या राशि के जातकों, आपको माँ भगवती को जरूर कुछ न कुछ अर्पित करें। लौंग है, सुपारी है, इलायची अर्पित करें तो आपकी सभी मनोकामनाएं माता दुर्गा जी पूरी करेंगे। और आपकी राशि के स्वामी बुध ग्रह का विष्णु सहस्त्र स्तोत्र जरूर पाठ करें तो आपको लाभ होगा, त्रिग्रही योग का भी लाभ मिलेगा। तो ये था कन्या राशि के जातकों के लिए 15 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल 2021 तक का राशिफल, साप्ताहिक राशिफल। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।